हेलो बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel RMC academy पे। और आज मैं आप लोगों के लिए एक new topic important towns on rivers लेके आई हूँ। तो आइए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। ये रहा आज की क्लास का first question. Hyderabad is situated on the banks of which river? Hyderabad किस नदी के किनारे स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों फर्स्ट ऑप्शन मूसी। हैदराबाद मूसी नदी के किनारे स्थित है। Second question, Lucknow is situated on the banks of which river? Lucknow किस नदी के किनारे स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन गोमती। लखनऊ गोमती नदी के किनारे स्थित है। ये रहा third number question, Nashik is situated on the banks of which river? Nashik किस नदी के किनारे स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों थर्ड ऑप्शन गोदावरी। नासिक गोदावरी नदी के किनारे स्थित है। Fourth number question, Patna is situated on the banks of which river? Patna किस नदी के किनारे स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन गंगा। पटना गंगा नदी के किनारे स्थित है। Fifth question, Srinagar is situated on the banks of which river? Srinagar किस नदी के किनारे स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा झेलम, डी ऑप्शन। ठीक है, श्रीनगर झेलम नदी के किनारे स्थित है। Sixth number question, Surat is situated on the banks of which river? Surat किस नदी के किनारे स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन ताप्ती। ठीक है बच्चों। Seventh number question, Vijayawada is situated on the banks of which river? Vijayawada किस नदी के किनारे स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा थर्ड ऑप्शन कृष्णा। विजयवाड़ा कृष्णा नदी के किनारे स्थित है। Eighth number question, Paris is situated on the banks of which river? Paris किस नदी के किनारे स्थित है?
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों second option Seine. Paris Seine नदी के किनारे स्थित है। और बच्चों ये क्लास कैसी लग रही है आप लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Ninth number question, Tokyo is situated on the banks of which river? Tokyo किस नदी के किनारे स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों सेकंड ऑप्शन स्यूमिक। टोक्यो स्यूमिक नदी के किनारे स्थित है। Leh is situated on the banks of which river? Leh किस नदी के किनारे स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा third option Indus. Leh Indus नदी के किनारे स्थित है। ये रहा eleventh number question, Ludhiana is situated on the banks of which river? Ludhiana किस नदी के किनारे स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन लुधियाना सतलज नदी के किनारे स्थित है। Twelfth number question, Jabalpur is situated on the banks of which river? Jabalpur किस नदी के किनारे स्थित है? तो बच्चों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन नर्मदा। जबलपुर नर्मदा नदी के किनारे स्थित है। ये रहा thirteen number question, Varanasi is situated on the banks of which river? Varanasi किस नदी के किनारे स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सेकंड ऑप्शन गंगा। वाराणसी गंगा नदी के किनारे स्थित है। ये रहा fourteen number question, Surat is situated on the banks of which river? Surat किस नदी के किनारे स्थित है? अच्छा बच्चों ये क्वेश्चन तो रिपीटेड है, है ना, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन सूरत ताप्ती नदी के किनारे स्थित है।
बच्चों लेट्स सी करंट अफेयर, ये हम लोगों का एक नया चैनल है, इसमें हम लोग आप लोगों को करंट अफेयर के क्वेश्चंस रोज़ प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। तो जो बच्चे सैनिक और मिलिट्री स्कूल की प्रिपरेशन कर रहे हैं, रोज़ सुबह इस क्लासेस को देखें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। रोज़ पाँच मिनट का वीडियो रहता है जिसमें आपके दस से पंद्रह क्वेश्चंस होते हैं और सैनिक और मिलिट्री स्कूल्स के पेपर्स में करंट अफेयर मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि काफ़ी क्वेश्चंस करंट अफेयर के बन जाते हैं। तो रोज़ सुबह डेली पाँच मिनट का यह वीडियो ज़रूर देखिए, ठीक है बच्चों। और जो बच्चे सैनिक और मिलिट्री स्कूल्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उनके लिए जो एक कॉम्बो बैच स्टार्ट हुआ है नाइन्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का, तो उसके बारे में कुछ भी अगर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो इस नंबर पे कॉल कर लीजिए, ठीक है बच्चों। और जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि इसकी लास्ट डेट छः जुलाई है, ठीक है। और आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास पे, तब तक के लिए बाय।